हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की जो कॉल स्क्रीन ऑफ हो जाती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल की स्क्रीन अगर ऑफ हो जाती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन में ये जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है ऐप्स का, ऐप्स पे टैप करना है। अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन मिलता है, ठीक है, इसे टैप करना है सिस्टम ऐप पे। अब देखिए इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड ये एंड्रॉइड सिस्टम, एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपका एक ये पेज आता है, इसमें आपको स्टोरेज, स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड एक क्लियर कैच का ऑप्शन आपको टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है, इसके भी बैक पेज पे जाना है। तो यहाँ पर आपको एंड्रॉइड सिस्टम के इसी लाइन में आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन मिल जाता है सिस्टम यूआई का, सिस्टम यूआई पे टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में भी आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ये दो प्रोसेस आपको सबसे पहले कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होगा, erase all data factory reset, factory reset पे टैप करना है। अब आपका ये वाला पेज आता है, इसमें आपको इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, ठीक है। आपका नीचे एक पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। इससे आपका फोन जो है ना फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है ना कॉल स्क्रीन ऑफ होने की, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।